तो अभी जो ये मददान का आकड़ा रही है आप इसका कैसे आकलन करते हैं तेके ये बहुत निराशा जनक है उसके पीछे मैं बताओं अगर 20% का मददान अभी तक हुआ है चार गंटों में तो इसका मतलब है कि जनता में कोई उत्साहा नहीं है जनता थोड़ा उदासीन है अब उत्साह नहीं है इसका मतलब ये हो गया कि ना तो किसान आंदोलन को लेकर उत्साह है ना बीजेपी के किसी मुद्दे को लेकर उत्साह है ना अखिलेश यादो जी ने जो इतनी मेहनत की जिनोंने बोला कि 403 सीट पे हम जीतेंगे अगर इन में से कोई भी फैक्टर हो तो भीड लगी रहती ये मद्दान जो है 20 की जगा 35 के आसपास 30-35 तक जो है अब तक हो गया होता ये बहुत नॉर्मल है और बिलो नॉर्मल है इसका मतलब है कि कोई भी मुद्दा हाइलाइटेड नहीं हुआ है लोग किसी भी मुद्दे से प्रभावित नहीं हुए है और ये रूटीन में जाएगा अगर ये रूटीन में जाएगा तो ये हो सकता है 60 से लेके 70-75 के बीच में अटकेगा तो रिजल्ट भी ट्रेडिशनल रहेगा जो पिछली बार हुआ है इसको थोड़ा सा क्योंकि ठंड के दिन है हम ऐसा क्या समझ सकते कि सुबह कोहरा भी था स अगर कोई बिसेश मुद्दा है जिसके लिए जनता इंतिजार कर रही है कि अपकी बार तो हम सबक सिखाएंगे ही सिखाएंगे तो वहां पे एक घंटे पाहले से लाइन लग जाती है क्योंकि उनके अंदर उत्साह होता है सीजन चाहे कुछ भी हो देखे भारत का पोलेट अगर कोई जनता इतनी उत्साहित होती कि अपकी बार तो सबक सिखाना है अपकी बार तो परिवर्तन लाना है तो एक घंटे पहले से ही इतनी लाइन इतनी गहमा गहमी होती है कि पूछिए मत अच्छा नॉर्मल मैं इसलिए बोल रहा हूं कि उनको पता है शाम को 6 बजे त तक मजदान होना है एक घंटे अडिशनल भी मिल जाते हैं तो ज्यादा तर ठंड का है तो उसमें यह होता है कि आराम से कर लो थोड़ा धूप हो जाए फिर हम चलेंगे तो हो सकता है मेजर अगर हम यह मालने कि 70% का एवरेज टोटल जाएगा तो 20% अभी पड़ा है तो 50% सेकेंड हाफ में पड़ेगा वहां पे क्राउड थोड़ी दिखेगी लेकिन जितना एवरेज पिछली बार था अगर उससे एक सी मैं किसान अंदोलन की बात करता हूं जिसकी की बहुत बड़ी हवा थी अगर इतना बड़ा असर रहता तो जब भीड यहां हाईवे को जाम क सकती थी वहां लाइन लगी रहती किसानों की लाइन लगी रहती ट्रक्टर से पहुंचते किसान अपने जैसे यहां पहुंचे थे लेकिन नहीं पहुंच रहे हैं उतनी बड़ी भीड नहीं दिख रही है तो इसलिए मुझे लगता है कि यह नॉर्मल वोटिंग जा रहा है वोटर से एकदम सामाने तरीके से हैं जिसके लिए मैं भी आशंकित था देखे आपने बोला मौसम थंड़ा है इसलिए मैं उन किसान भाईयों की बात करता हूं जो यह बोल रहे थे बारी सो थंड हो कुछ भी हो हम तो यहां बैठे हैं हम कहीं नहीं जाएंगे सरकार को हिल देंगे वो कर देंगे टिकैज जी बोलते थे तब उनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ा आज एक दिन जब सारी चीजे सारी चीजे मनवाने की और करने की बारी आई तो टिकैज जी ने कोई आवाहन नहीं किया उनकी पूरी टीम गायब हो गई इतना लो प्रतिसत में वो हो कि कहीं कोई किसान छूट तो नहीं गया है लेकिन सब गायब हैं तो यह बताता है कि इन्होंने टिकैज साहब ने जो आंदोलन किया वो एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड आंदोलन था उसके पीछे विपक्षियों का कुछ हाथ रहा होगा उसका सामाजिक कोई दैरा नहीं है असर नहीं रहा आपका बयान फिर कंट्रिक्टरी हो जाता है मिश्राजी आपने गाए कि पॉलिटिकली मोटिवेटेट था तो उनको तो बूथों पर नजर आना चाहिए था पॉलिटिक्स बिदिन पॉलिटिक्स मैंने यहां पर केवल एक फैक्टर की बात की है जिसकी चर्चा यह हो रही थी और टिकैट सहाब सेल्फ क्लेम कर रहे थे कि अब की बार हम हवा का रुख बदल देंगे मैं उनकी बात कर रहा था वो उसका कोई इंपक्ट मुझे चुन कि है कि मथूरा मुद्दा है इस चुनाओं में क्योंकि छेड़ने की कोशिश की गई थी भारती जन्ता पाटी के और से इस पर लगता है कि बारती जन्ता पाति जो चर्चा की केशव प्रसाद्मोरे ने खाया कि अब कि अदिया काशी हो, आठिकि का मह्त्रा प्राहा थी रूप में convert नहीं हो पाया, चाहे वो भाशपा का रहा हो, चाहे सपा बसपा का जो भी रहा हो, जैसे एक तरफा लहर चलती है ना, जैसे राम मंदिर का चला था, कि सारे लोग उसी के favor में हो गए, तो मतुरा के लिए इन्हों ने चर्चा की, मुझे ये लगता है कि या तो उ कुछ ने कुछ impact जरूर पड़ेगा, चाहे वो 0.1% ही space बना पाये voter के दिमाग में, कोई भी मुद्दा यहां पे, even सबसे बड़ा जो मुद्दा था, जिसको मैं समस्ता था, सारी दुनिया बोलती थी, वो किसान का था, तो वो किसानों का मैंने पहले ही बोल दिया, उस मु voting percentage से नहीं दिख रहा है, तो मुझे यह लगता है, जनता बड़ा traditional होके सोच रही है, जनता आपकी बार किसी भी नेता या किसी भी party के manifesto के चक्कर में नहीं पड़ी है, जनता कहीं जा नहीं रही है किसी के पीछे, और जनता ने अपना decision खुद अपने आप लिया है, अगर scattered type के thought हैं यहां पे, और बड़ा गुप्त रहेगा, यह असली result तभी आएगा न, कि जनता के मन में क्या है, जब ballot खुलेंगे, उतकर प्रदेश में, अखलेश यादोजी की जो कार्चरदीगी है, अगर अब मैं उपलब्धियां बताने गिनाने लग जाओं, तो समय पूर आपके सामने और हमारे सामने हैं, जो नदीर हैं यह आप कहेंगे कि मैं समाज बाती हूं इसलिए ये बात कर रहा हूं लेकिं वास्तवीत बात कर रहा हूं, और उसके साथ-साह कभी किसी का उन्रों ने अफमान नहीं किया, कभी कैसी को अकोर इहां को, खेड़ंये होगा, ऐसे अस्टब्दों का प्योब नहीं किया जो चेली निग्जे में आज बीजेती के नेता और लोग कर रहे हैं जैसे अब हम यह कहें कि प्रजान मंत्री जी है सम्वानेत हमारे इस देश के वो इंटर्व्यू दे रहे हैं इस वोटिंग के टाइम पर चुनाव के समय पर वक्ता होंगे जो मेरे मित्र बोल रहे थे उनकी मजबूरी है इन्होंने बोला कि यह चुनोती देते हैं कि देश में किसी भी नेता या सरकार ने उतना अच्छा काम नहीं किया जितना अख्लेश यादों ने किया इसका यह जानकारी अनुरोद के साथ मैं आपके क्या हाल कर दिया सबसे बड़ी उपलब दी दूसरी सबसे बड़ी उपलब दी उनकी वाइफ डिमपल यादो भी चुनाओ लड़ती थी जो कि भविस की बहुत अच्छी महिला नेता हो सकती थी उनको चूले चौके में लगा दिया तीसरी सबसे बड़ी उपलब दी कि मशाला कोई पूछे नहीं आजम खान जो जिनके दम पे वो था उनके सपोर्ट में एक शब्द उन्होंने नहीं बोला अपने लोगों का साथ छोड़ दिया उपलब्धियां सर देखिए अपने मुझ से अपने मूमियां मिठ्व बनने से उपलब्धियां नहीं होती है जो आ आहुल गांदी की नईया कॉंग्रेस की नईया डुबो दी बीस्पी में मायावती जी के जाके पैर छुए जिनसे कभी भी समझोंते की उम्मीद नहीं थी वाई मैं आरहा हूं आपके शिदिकी जी खूख के चाटने वाली उपलब्धियां उनकी हैं मैं बता रहा हूं ने इसमें आप विद्वर्टा से विचार करिए माफिक पहले माँ लेता हूं मुझे पता है समाजवादी पार्टी वाले फोन कर देंगे अमताफ सिंह की तरह कि जो फ्लाइवर ब्रिज दिखाया था फोटो दिखाई थे योगी जी में कई ऐसे प्रचार किये और अभी तो बोल रहा है कि दिन भर उपलब्धिया जी ना हुगा अब केवल इतने पर आ गये हैं यही गमी है समाजवादी पार्टी में तूरे जिशु में जूट बोलन कि आख जूट बोलने में महारत हातिल है और जहां शुपाल जी की बात कर रहे हैं उन्हें सिपाल जी को उन्होंने चुनाव लगा है और अभी एक तरह आप एसे हैं कौन सी पोस्त दिये हैं उन्हें मुझे बताइए क्या वसला कि एपाल के लिए मुख्यमंत्री और दूसरी बात जूट बोल करके दूसरे पर जूटा इल्जाम लगाना भाई इसके लिए कुछ तो कुछ तो कम रहे हैं आप अभी बोल रहे थे कि मैं नजीर देने लगूँगा तो दिन बर गुजर जाएगा जरा नजीर दीजिए ना अखले श्यादों के कावों का ना तो मैं कह सकता हूं अणा इसी मेरी बात करते हैं वाकिसमाजमादी पर्टी और अखले श्यादों के दो दो लोग पर ही बात करते हैं चोर-चोर मौसेरे भाई आपके मंतरियों के द्वारा कह देना और कहीं राम जा दे और बोलूँगा नहीं उस सब्द को गाली दे देना यह पहचानाती है समाजवादी पार्टी समाजवाद की बात करती है अर एक जर्टी के सम्मान की बात करती है इस देश की सम्मिदान की बात करती है और विकास और काम की बात करती है यह मेरा आप से हमलोद है सारे लोगों से और जंता से अपील है कि हम जो बात कहते हैं वो करत पर भी जवाब दिया कि वो उनका जनाधार नहीं है और उस रेली पर जब मैंने पूछा कि नहीं रेली में भीड तो आपने बता है नहीं कि अखिलेश जी को सुनने के लिए भीड आ जाना उसमें अंतर और मैंने आप पे कहा था जैसे आपने अने लोगों की भी बात वी तो साम पर मैंने उस पर कहा और विकास की बात कही अपरेश जी के साथ में दूसरी बात नहीं कहीं और जो भी बात कहीं वो सच कहीं नेयूं धाइन देखे अ सिधिक जीDoes में इस बात के साथ अपनी बात रहा है। वो तो आपा हो देते तुरंट डिबेट में लेकिन मैं आपके तारीफ करूंगा इस मामले में जो लोग रामराज की बात करते हैं मैं उन्हें भी कहूंगा अयां दिजह परोबेती गर्णा लगुचेत साम उदार चरिता नाम तू वसुधाय वर कुर्टम वकम तो सास्त्रों ने इस वसुधा में रहने वाले सभी लोगों को एक परिवार माना है यह हमारी सोच है और वो मैं अपनी सोच को आपके साम ने ठीक सिद्धिकी साब करने वाले नेता वहीं मत्रत वाली बात शुद्धिक मैं मालों के समाज बादी और हन सके मत हमें बखुला सुशोवित नहीं होता है आपकी बाते कुछ और है आपके से दांज कुछ और है